हाई कैसे सब लोग, howto create a blog on bloggersput.com, एफ तो blogger.com, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या आप free में कैसे अपने एक internet पे वजूत create करेंगी, यानि कि internet पे एक blog create करेंगे without any money, यानि कि एक दिम zero रुपीश में, तो यहां पर मैं यूज्ञ करने वाला हूँ, blogger.com जो की Google की तरफ से आता है बिल्कुल फ्री में आता है अब यहां पर में बता दिता हो कि स्किन में जाने से पहले आपको कौन-कौन से चीज़ों की जरुवत पढ़ेगी सबसे पहला अगर एक डेक्स्टॉप हो तो बहुत ही बढ़िया यानि के लैपटॉप अगया होतो तो बहुत ही बढ़िया वरना आप मुबाइल के थ्रूप कर सकते हो इतना कोई मुश्किल का करना आता ही होगा तो सिंपल है उसको क्रियेट कर लीजिए और आगे इस वीडियो को आप देखते रही है तो चलो अभी हम स्कीन में जाते हैं देखते हैं कैसे 5-6 मिनिट के अंदर ब्लॉगर में एक फ्री का ब्लॉग क्रियेट करेंगे तो आपको आना है ब्लॉगर.com प ठीक है क्योंकि यार देखो यार हमारे पास पहले कोई ब्लॉग ब्लॉगर का अकाउंट नहीं है तो इसलिए हमें एक जीमेल आइडी बनाना पड़ीगा जैसे कि मैंने पहले ही बताया है कि आपको एक जीमेल आइडी की जरूरत पड़ीगी अब यहां पसे देख सेखते ह तो आपको सिम्पल यहां पर साइन इन पर क्लिक करना होगा या फिर तो अगर कोई दूसरा अकाउंट होगा तो यूस एन अधर अकाउंट करकर आप उसको भी कर सकते हूं ठीक है तो हम सिम्पल यहां को सेलेट करते हैं जोकि हमारा ऑपिशियल एकाउंट है ब्लॉगिंग करना होगा देखो यार अगर अब वर्टपेस पर जाओगे तो वर्टपेस.com का एक प्रोफाइल आपको क्रेट करना पड़ेगा वो सब तुम्हें वर्टपेस की स्रीज में बता दूंगा लेकिन ब्लॉगर का प्रोफाइल देखो यार आप इससे पहले तो गूगल प्लस का का प्रोफाइल होता है उससे काम मन जाथा ता एकिन गूगल प्लस जो है वह रिसेंटली बेन हो चुका है ठीकिए इस एपिरिल मंत के एंड में तो हमी यहां पर एक ब्लॉगर का ब्रोफाइल बनाना होगा जो प्रॉफाइल्ड आप इस ब्लॉगर अकाउट में जितने भ हुँ साइट से इंटनेट पर उहां पर जाकर अगर अगर अगरEO कमेंड करोगे तो बाई डिफट आपका प्लॉक का जो प्रोफाईल है कि वहांपर शो aspiring तो डिस्प्लेनें में आप कोई साथ है आपका अनिकनेम प्रोपेशिछनन करता हो तो भी आप यहाँ पर डाल सकते हो तो फिलाल के लिए मैं यहाँ पर डालूँगा ब्लॉगिंग माफिया क्योंकि यह मेरा ब्लॉगिंग नेम है ठीक है और उसके बाद continue to blogger पर क्लिक करना होगा तो अब हम blogger पर आ गए लेकिन हमने अभी तरक कोई भी नया blog create करेंगे तो हमारे पास बहुत option आ जाएंगे इहाँ पर डेखें यहाँ पर new blog लिखा हूँ आ रहा है यहाँ पर भी और और प्लोग कर सकते यहाँ फिर तो create new blog पर भी क्लिक करके het एक blog create कर सकते तो simply हम yes पे click करते हैं और उसके बाद हमारे पास ऐसा पूछेगा title, address and theme चुछ करने को बोलेगा तो title, address क्या है वो मैं बता देता हूँ यहाँ पर मैंने सच के हमारा parent channel जो है तो यह दिख से तो takerepon.com number on Indian blogging community तो यह होता है title उसके बाद जो https.www.takerepon.com यह होता है आपका address ठीक है यहाँ पर जो बोल रहे हैं title and address तो title में हम यहाँ पर लिख देते हैं blogging mafia है ना blogging mafia हमने लिख दिया उसके बाद address में आप देखिए कि आपका जो blogging mafia जो यह जो है इसके साथ available है या नहीं यहाँ पर देखिए को मैंने blogging mafia जब भी नेम डाला है तो .blogspot.com यह आपको free का domain मिलेगा क्योंकि यह free का domain है इसलिए आपको .blogspot.com का extension है यह आपको by default आप इसको हटा नहीं पाएंगे आप तब इसको हटा पाएंगे जब आप इसको एक custom domain premium domain से replace कर देंगे वो मैं आगे वीडियो के series में बताऊंगा कि आप कैसे इस domain name को change कर सकते हैं अब यहाँ पर देखो मैंने bloggingmafia.blogspot.com जब दिया तो यहाँ पर यह चीन्या आ रहा है इसका मतलब कि हमारा जो name है जो address है वो अभी available नहीं है ठीक है अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा और भी कुछ में देख के देखता हूँ कि क्या कुछ available होता है या नहीं so guys finally बहुत research करने के बाद मुझे यही एक name मिला है theponmafia.blogspot.com क्योंकि और कोई सा भी name available नहीं है और अभी में ज्यादा time spend नहीं कर सकता तो इसलिए मैं जल्दी जलने करने के मतब कोशिश में यह सब में कर रहा हूँ लेकिन कोई बात नहीं हम बाद में इसको change करने हैं अब बारिया आते है themes की देखो यह थीम यहाँ पर बहुत सारा आपको इंटरेट पर वजूद है वह create हो चुका है आप अपने ब्लॉग को देखने के लिए व्लॉग पर क्लिक कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यह हमारा website का address है यानि के domain name है फ्री का domain name है जिसके लिए हमें कोई पैसा पेर नहीं करना पड़ेगा अब इसको आप अगर create कर लिए और इसको आप अपने दोस्तों को share करके बोल सकते हो कि देख भाई यह मैंने यहाँ पर internet पर blog अपना एक website open क्या है अब guys इसमें काफी सारे काम बाकी होगा काफी सारे कुछ अभी आपको सीखने में बाकी है आप इस वीडियो का next वीडियो जरू से देखना और इस पूरे सीरीज को playlist में आपको मिल जाएगा तो पूरे playlist को अगर आप देखोगे तो यह blog आज जैसे दिख रहा है एक डम professional blog जैसे दिखता है उस तरीके से बन जाएगा ठीक है जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो takereport.com है तो यह किस तरीके से यहाँ पर देख रहा है हला कि यह wordpress based website है तो blogger पर भी हम ऐसा website बना सकते हैं कोई बात नहीं लेकिन गाइस अगर आप regularly इस series को follow तो definitely आई आपको काफी कुछ नया सीखने को मिलेगा अगर आप advanced भी है मतलब आप यह सब को जानती भी है तो भी मैं आपको refresh करूँगे आप यह वीडियो यह पोरा series देखे ठीक है यह तो हमने सीख लिया कि blogger में blog कैसे create करते हैं अगर आपको आगे जानना कि क्या करना है तो आपको नीचे description में दिए गया लिंक को follow करके इस series का next video आपको देखना पड़ेगा वहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि आगे आपको क्या-क्या चीज करना है कौन-कौन से चीज को follow करना है आज के इस वीडियो में इतना ही था उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत ही पसंद आया होगा स्वार गाइस मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई